क्या आपके शादी होने वाली है लोकडाउन में या ऐसे सिचुएशन में जहां पे सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेंग करना पर सकता है या आपको कोई ब्राइडल मेकाप अर्टेस्ट मिल भी नहीं रहा है कोई राजी ही नहीं है कि कोई ऐसे situation में आके आपको bridal कराए तो चिंटा की कोई बात ही नहीं है जहाँ पर मैं होआ पर आपको bridal बने से कोई नहीं रोख सकता क्यूंकि आज के वीडियो में जैसे के अमने सामनेल पर देखा है कि मैं आज कुछ ऐसे important makeup products के बारे में बताने वाली हूं यह सारे products अगर आपके पास है एक दम minimal products है अगर आपके पास है तो आप खुद ब्राइड बन सकते हो किसी के help लेनी के जरूरत भी नहीं है हो भी सकता है कि ब्राइडल आपको सजाने के लिए नहीं आ पाए तो क्या आप ब्राइड नहीं बनोगे या ऐसे ही चले जाओगे शादी करने बिल्कुल भी नहीं तो यह product अपने पास जरूर रखे क्योंकि अभी अगर मार्केट नहीं जा सकते तो ऑनलाइं से पार्टिस कर लो और सारे अपोर्डेबल प्रडाइप्स है तो चलिए चुरू करते हैं आज का वीडियो मैं आपको एक दम शुरू से एक्स्प्लें करके बताती हूं कि कौन से चीज को आपको कैसे यूज करना है जब हम पहल एक प्राइमर यूज क्या चाता है फिर क्या करते है एक प्राइमर चाहिए तो प्राइमर आप आपके पास एक रख जैसे कि है ये मेरे पास मेबलीन का प्राइमर मास्टर प्राइमर अगर आपके पास प्राइमर नहीं है हो भी सकता कि आपका प्राइमर खतम हो गया हो और आप इतने भी make up करने से used to नहीं हो कि आपके पास primer रहे बढ़ primer तो चाहिए base makeup करने के लिए तो आप एक काम कर सकते हैं आप उसके जगा कोई भी aloe vera gel का use कर सकते है aloe vera gel as primer अपने लगा लिया primer हो गया अभी primer के बाद क्या चाहिए एक base makeup जिसके लिए हमें क्या चाहिए एक foundation ऐसा एक foundation आप ले सकते हो ये मेरे पास है maybelline matte poreless foundation अपकोस आप try किजिए कि आप poreless foundation ही use करें मैं बता देती हूँ poreless foundation क्या होता है ये foundation वह वाला foundation होता है जो आपके face पर अपलाई करने के बाद ऐसा effect होता है कि आपके जो पोर्स होता है पेस के वो minimize हो जाते है बहुत हद तक completely नहीं होते है बट बहुत हद तक होते है तो एक matte poreless foundation आप यूज किजिए क्योंकि समर टाइम चल रहा है तो जरूर आप matte makeup ही यूज किजिए तो कोई भी ब्रांद का आप foundation यूज कर सकते है matte foundation लीजिए और आपके complexion के हिस्ता आप से लीजिए foundation के बाद बारी हाती है compact powder की मतलब सारे जो मैंने makeup किया अभी primer, foundation अब को सेक्स को करना है ना setting के लिए हमें क्या देए ये powder either compact powder और loose powder तो इसके लिए आप कोई भी powder यूज कर सकते हो वैसे वो quants वाला talcum powder मत यूज करना क्योंकि वो face में नहीं लगाना चाहिए उसे makeup set भी नहीं होगा तो उसके लिए आप एक काम कर सकते हो white tone powder यूज कर सकते हो जो मैं regularly यूज करती हूँ वो एक face powder है आप ऐसे कोई compact powder यूज कर सकते हो मेरे पास Maybelline का poreless है त्राइ टो यूज पोर लेस पाउडर अगर फिर भी नहीं है तो आप Lakme का powder यूज कर सकते हो यह सब बहुत थी affordable products है और यह तो loose powder है और इसका range भी बहुत ही कम है 150 rupees है इसका price और यह थोड़ा सा ज्यादा है 400 के उपर होगा यह offer price में तो मिनी जाएगा तो आप compact powder या loose powder यूज कर सकते हो और यह अपने पास रखना भी ज़रूरत है अभी दिखाना है face score sharp और nose score sharp तो उसके लिए क्या होगा तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा उसके लिए हमें contour करना पड़ेगा और highlighting तो इसके लिए आपको क्या चाहिए contour चाहिए contour palette या contour stick contour pancake कुछ भी और highlighter चाहिए और concealer चाहिए तो concealer के बारे में मैं पहले bold हूँ concealer अगर आपके पास नहीं है तो यह तो नॉर्मल है कि आपके पास concealer होगा भी नहीं तो आप क्या करेंगे आपने जो foundation यूज क्या है उसी का second layer, third layer आप पेस पे अपलाई करें जहां पे आपको dark circle चुपाना है या कोई spot चुपाना है अब वो apply कर सकते हो second coat देखे मैं बोल रही हो कंटोर के बारे में जैसे की मेरे पास यह मार्क वारा पैलेट है कंटोर का बार बार यह देख चुके हो मेरे वीडियो में मेकप वीडियो में तो इसमें एक कंटोर है, एक highlighter है तो अगर आपके पास ऐसे combo pack है, combo एक palette है तो बहुत अच्छा है अगर नहीं है, तो आप क्या करेंगे जिनरली यह सा palette का range थोरा सा ज्यादा होता है अगर आप यह नहीं खरीजना चाहते है तो छोड़ दीजिए, नहीं खरीजना पड़ेगा आप इसका भी alternative way निकाल सकते हो, कहते अगर आपके पास एक अच्छा सा eyeshadow palette है, ऐसा नहीं कि बहुत costly, ऐसा होना चाहिए कि उसमें सारे colors available हो normally जो जो color हमें चाहिए तो उन में से ही आप brown वाला shade यूज़ कर सकते हो और highlighting के लिए जो silver और golden glitter वाला shade होटा है वो आप यूज़ कर सकते हो ब्रौ वाला shade आप यहाँ पर contour कर सकते हो, नोज कर सकते हो और highlighters के लिए आप जो silver या golden glitter वाला shade है उसको आप चिक बोंस पर कर सकते हो ब्रो बोंस पर कर सकते हो, नोज के उपर लेँड के ऊपर, यहाँ पर कर सकते हो और jaw lines पर भी वो कंटोर के लिए ब्राउन बाला शेड हो तो ऐसे आप मेक उप कर सकते हो अपने अचिखेद का तो अभी बाड़ी को में था यह जह सको अभी आइस थीजद। मॉर्फी ज्यक्लीन का जो मैंने रिशंटी लिया है यह वाला तो यह ब्लुप बालेट है तो आप डीूप बालेट ले सकते हो और इसमें सारे कलर्ड और बहुत सारे शेदे में धी अवेलेबल है फेशली रेड ग्लिटरी शेड येलो ब्लुप पेंच यह सब आप चाहिए अभी बाकी रहता है काजल, आई-लाइनर और मास्कारा तो काजल, आई-लाइनर और मास्कारा यह तीनों प्रोड़क्स कोई अल्टरेनेटिव नहीं होते हैं इन तीनों को आपको पार्टिस करना ही पड़ेगा बट मीनिमम जो लोग मेकप करते हैं यह तीनों चीज़े सबके पास होती है तो आप अफटर आई-शाड़ो तो आप यह तीनों प्रोड़क्स को यूज कर सकते हैं पास ग्रीटर वाला है तो और भी अच्छा होगा ब्राइडल लूप में तो चमक जाएगा और उसके बाद क्या करना है एक मार्शकारा एपलाई करनेए ऐसी मार्शकारा एपलाई करनेए जिसमें वॉल्यूम ज्यादा लीती हो तो यहां पे खतम होता है आपका टोटल मेकप लूप पॉर अ ब्राइडल तो हो गया आपका ब्राइडल मेकप लूप पर एक चीज छूट गया ना ब्राइडल बनने जारे हो क्या छूटा है बोलो तो पॉस्ट करके वीजियो को कॉमेंट सेक्षन में बताओ कि क्या छूट गया है मैंने क्या नहीं बताया जो बताना चाहिए था बिंदी छूट गया है आपको एक बिंदी भी चाहिए तो कम्प्लीट हो गया आपका ब्राइडल मेंकप लुक विदाओ तो जरूर इस वीडियो को देखे और मेरे हिताब ते ऐसे कुछ प्रडाक लेकि अपने ब्राइडल मेकप को कम्प्रीट करें तो मजा या जाएगा तो खतम करते हैं आज का वीडियो मिलते हैं नेक वीडियो में तब तक के लिए वेरी गुद बाई